दोस्तों, अगर आपको भी आपका f&o segment जो है वो अगर Upstox में एक्टिवेट करना है तो वो कैसे कर सकते हैं हम, आज वो प्रोसेस हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा video और चलते हैं हमारे प्रोसेस की ओर। तो सबसे पहला स्टेप हमारा है, हम इस अकाउंट वाले सेक्शन में चले जाएंगे। अकाउंट वाले सेक्शन में आने के बाद आपको यहाँ पर थर्ड ऑप्शन ट्रेडिंग segments का दिखेगा, उस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका ब्राउज़र ओपन हो जाएगा और आपके सामने कुछ ऐसा डैशबोर्ड यहाँ पर शो होना शुरू हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि हमारे सामने जो ये डेरिवेटिव्स वाला जो सेक्शन है उसे हमें एक्टिव करना है। अगर आपको कमोडिटीज़ वाला सेक्शन एक्टिवेट करना है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो, पर फिलहाल मैं सिर्फ f&o वाला सेक्शन एक्टिवेट करना चाहता हूँ, इसलिए मैं इस एक्टिवेट सेगमेंट वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। पर उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये सेगमेंट एक्टिवेट करने के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है, जैसे कि बैंक स्टेटमेंट हमारी सिक्स मंथ्स की, और सैलरी स्लिप्स या आईटीआर या डीपी होल्डिंग की स्टेटमेंट या आपका जो फॉर्म सिक्सटीन भी होता है, इनमें से कोई भी एक चीज़ आपको यहाँ पर अपलोड करनी पड़ेगी एज अ इनकम प्रूफ। तो ये आप पहले लेकर बैठे साथ में, ताकि आपका बाद में टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं इस एक्टिवेट सेगमेंट वाले बटन पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरे पास तो अभी बैंक स्टेटमेंट है, तो मैं इस बैंक स्टेटमेंट वाले बटन पर क्लिक कर दूंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि उन्हें कौन से मंथ से लेकर कौन से मंथ तक की स्टेटमेंट चाहिए वो भी उन्होंने मेंशन किया है। जैसे मेरे केस में है कि उन्हें फेब ट्वेंटी फोर से लेकर टू जुलाई ट्वेंटी फोर तक की उन्हें बैंक स्टेटमेंट चाहिए। तो चलिए, मैं वो मेरे पास डाउनलोडेड ऑलरेडी है, तो मैं यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके आगे कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। अगर आप पे कोई और ऑप्शन है या आपके पास सैलरी स्लिप है, अगर आप आईटीआर अपलोड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर वो डायरेक्टली बैंक स्टेटमेंट आपका फेच भी कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर आपके बैंक का नाम डाल देना है। बैंक का नाम डालने के बाद मैं इस कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है ऑटोमेटिकली फेच का और एक है अपलोड मैन्युअली का। तो आप अगर चाहो तो ऑटोमेटिकली फेच भी कर सकते हो, अगर आपके पास मैन्युअली प्रेजेंट है पीडीएफ के फॉर्म में तो वो भी आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। मैं अपलोड करना चाहूँगा तो मैं अपलोड पे क्लिक कर देता हूँ और फिर कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देंगे। फाइल चूज़ करने के बाद हमें फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको आपके ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर पे जो भी रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी भी हम यहाँ पर डाल देंगे।
ओटीपी डालने के बाद फिर से कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देंगे। तो हमारी रिक्वेस्ट जो है वो यहाँ पर ब्रोकर के पास सबमिट हो चुकी है और यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि दो से तीन वर्किंग डेज तक का टाइम लगेगा आपकी जो f&o segment है वो एक्टिव होने के लिए। तो ये होने के बाद हमें सिंपली डन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो टाइम है वो यहाँ पर मेंशन है और दो से तीन दिन के अंदर हमें Upstox की तरफ से मेल आ जाएगा कंफर्मेशन का और उसके बाद आप जो है वो f&o section में ट्रेडिंग आपकी कर सकते हो। मैं मैं आपको चाहिए तो जो मेल का स्क्रीनशॉट है वो भी मैं आपको अटैच कर दूंगा कि कितने देर में मुझे मेल आया था। दोस्तों अगर आपको video पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में। धन्यवाद।